ये भाई जो आलतू फालतू की झाड़ियाँ होती है ना, बस उसको जला दे रहे सभी बंदे ना।
ब्रेकफास्ट हमारा यहीं पे ही हो गया, देख लो पाँच छः दस पीस होते ना तो पेट यहीं बनना था हमारा।
माउंटेन ड्यू की बोतल है भाई ये। ओह, ये तो ए, एक इसमें खुल गया।
शुगर फ्री होता है ये, क्योंकि क्योंकि इसमें नेचुरल मिठास है। कोई गोबर हो रहा है, कोई
ओए छोटी हाथ चाट के कुछ ना होना भाई।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे एक नए ब्लॉग के अंदर। और कैसे आप, होप आप सब बढ़िया है।
तो हिमाचल प्रदेश के जिला सिरमौर के अंदर दाना गांव में आपका बहुत बहुत स्वागत है भाई। सुबह के साढ़े छः बजे अभी तो धूप भी भाई इस तरह से सामने से आ रही है। आलू काट के छिलके हो गए भाई रेडी। अभी तो चूल्हे की लिपाई पुताई चली है, नाश्ते का तो अभी कोई नामो निशान नहीं मेरे को लग रहा है।
जब तक नाश्ता बना है तब तक ज़रा दूसरे काम कर लेते पूरे। अपने खेत में जाके गाय के लिए चारा ले आना है, घास ले आना मतलब, तो वहीं जा रहा अभी खेत। तो भाई अब अपने गांव से खेत की तरफ की यात्रा शुरू। और ये गोबर ढोने का काम भाई यही है, मतलब सुबह का रूटीन होता है ये गांव में। कोई गोबर ढो रहा है, कोई अपने घास का इंतज़ाम कर रहा है।
अभी सवा सात हुए और धूप भी लगभग लगभग मेरे गांव पहुंच ही रही है, दाना गांव में।
अभी अभी टेम्परेचर चेक किया मैंने अपने इधर का ना, पहाड़ों का, तो छब्बीस डिग्री है। तो छब्बीस डिग्री सोच के देखो आप कि जब सवा सात बजे छब्बीस डिग्री है तो बारह बजे आप खुद ही समझ सकते हो, बारह एक बजे दो बजे कितना होगा। ये तो शुक्र है कि पहाड़ों में हवा चलती रहती है, तो ठंडी हवा से टेम्परेचर का उतना असर नहीं होता है। बस थोड़ी बारिश हो जाए तो ये सिंचाई करने की टेंशन ही ख़त्म हो जाएगी। इसने भी बहुत सहयोग दे दिया। अब इसको थोड़ा सा इसकी जगह से ट्रांसफ़र कर लेता हूँ आगे की तरफ। आजकल भाई हमारे यहाँ पहाड़ों में ना
जो आलतू फालतू की झाड़ियाँ होती है ना, बस उसको जला दे रहे सभी बंदे ना।
इसको जलाने से ये फ़ायदा हो जाता है कि मतलब इसकी जगह पे ना जहाँ पे ये झाड़ियाँ वहाँ दूसरी घास आएगी बिल्कुल फ्रेश वाली। जैसे यहाँ पे भी पहले ही मतलब झाड़ियाँ कर दी राख, यहाँ पे भी भाई आग अभी लगी हुई है। मतलब अगर मौसम सर्दी का होता तो यहाँ पे मैं आग सेकता। अभी भी मतलब काफ़ी तापमान है, काफ़ी लग रहा है सेक। आग सेकना तो दूर की बात भाई, यहाँ तो ऐसी लगी पड़ी है ना पहाड़ों में ना गर्मी से। पाँच जून को हुई थी बारिश और आज अट्ठारह जून है, तो ये समझो कि दो हफ्ते हो गए बिना बारिश के। ऐसा नहीं है कि बादल नहीं आ रहे, बादल भी आ रहे, बट हवा फिर इतनी चलती है ना कि सारे के सारे बादल ना बस गायब ही हो जाते।
तो ये भाई फसलों का हाल चाल है, देखो ये देखो जी मक्कियाँ इधर साइड साइड में तो सूखी गई है, तो थोड़ी सी बीच में तो ठीक चल रही है आगे वाली।
यहाँ पे मैं भाई अपने खेत पहुँचा हूँ और हमारे खेत में ना यहाँ एक पेड़ है त्रिमल का। तो इस त्रिमल के पेड़ में त्रिमल भी लगी है, कुछ कच्ची है कुछ पच्ची है, पक्की है। तो पक्के वाली तो मेरे को ये लग रही है भाई, ये जो लाल लाल दिख रही है ना, दो पीस इधर है। बिना बारिश के ना ये भी बहुत कम पकती है। दो तीन पीस ज़रा मैं भी निकाल लेता हूँ। अब ये त्रिमल मैंने निकाल तो दिए, अब ये नहीं पता कि ये अंदर से इसमें शहद है भी कि नहीं है। कई बार तो पूरा पानी होता है, देखिए इसमें से पानी निकल रहा है एक में से, एक में से तो अब चेक करके चलेगा पता। ये वाला पीस खाने लायक है क्योंकि इसमें शहद है भरा हुआ पूरा अंदर ना। तो यही शहद है भी भाई जो खाने में ना बहुत मीठा होता है, शुगर फ्री होता है ये, क्योंकि क्योंकि इसमें नेचुरल मिठास है। अब मैं यहाँ पे दूसरे खेत में पहुँच गया जहाँ पे मेरी माँ ना पहले से आई हुई है। ये यहाँ पे ये निकाल रहे घास ना, हरी भरी घास। मोतुक तेरे मोल लिया तो है चेन तेरे मोल मिट्टी मुँह ना एक तो खराब और एक पाव खाए मुँह, एक आपके लिए।
ए का तो तो
हाँ जी देखो ज़रा चेक करो ये ख़राब तो नहीं कहीं।
ख्वाब देख रहा आगे
हाँ ठीक है बढ़िया।
और बुढ़िया सुनते हैं ला तू तू का रोगा ए का दे ए का बोलो ना आदरो आदरो खाओ
ना ना मैंने खा रखा है, वो खाओ वो खा रखा मैंने, खा रखा मैंने, खा लो। देख लो फिर मैं तो ये भी सही निकला ये वाला त्रिमल, इसमें भी पूरा शहद है। ब्रेकफास्ट हमारा यहीं पे ही हो गया देख लो। हाँ अगर ये पाँच छः दस पीस होते ना तो पेट यहीं बनना था हमारा।
रोज यही तो।
रोज यही होगा। तो माँ ने भाई यहाँ पे कुछ पूले काट दिए घास के ना, तीन चार चार है ये। बकरियों को चुगाने के लिए लोग भी भाई अब चल पड़े। त्रिमल की इतनी टहनियाँ निकाल के आज के लिए इतना बहुत है बस। आजकल फ्रूट्स की कोई कमी नहीं होती है। अब जैसे मैं यहाँ पे है ना, तो पड़ोस में यहाँ पे एक पेड़ है और इसमें लगी है भाई फेगड़ी, फेगड़ोली। तो ये फेगड़ोली कुछ तो खा ली है पक्षियों ने, कुछ इसमें बची है, निकालते जाओ भाई।
मस्त है ना। फ्री के फ्रूट से खाने में तो मस्ती होते हैं, मीठे होते हैं, टॉप का है। कुछ आ जाएंगे पक्षियों के काम, क्योंकि उनको भी तो यहीं से करना पड़ता है गुजारा खाने का। हमारे पास तो फिर भी रोटी दाल चावल सब्जी होती है खाने के लिए, पक्षी तो यहीं से करते हैं इंतजाम अपना खाने का। तो सबका ख्याल रखते हुए चलना पड़ता है भाई, पक्षियों का भी अपना भी। तो त्रिमण के भाई सिर्फ और सिर्फ तीन पीस हुए बांध के, वो बहुत है तीन पीस भी। हमने कौन सा आज ही आना है, कल भी तो आना है। तो भाई आज के लिए गाय के लिए पूरा हो गया इंतज़ाम घास का। कुछ मैं ले आया घास पत्तियाँ, कुछ माँ ने कर दी यहाँ पे इकट्ठी। माउंटेन ड्यू भाई, इसको कोल्ड ड्रिंक मत समझना, ये पानी की बोतल है जो मैं घर से लाया हूँ। खुल नहीं रहा? इधर इधर दो माता जी, इधर दो। माउंटेन ड्यू की बोतल है भाई ये। ओह, ये तो ए, एक इसमें खुल गया, P low. Cold drink पीना तो भाई वैसे भी सेहत के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर जूस पीना ही है तो गन्ने का जूस पी लिया या आम का शेक पी लिया या। सुबह के नौ बज गए और जो हवा चली ना धूप में भी, वो बहुत गजब की चल रही है। धूप बिल्कुल भी फील नहीं हो रही इस टाइम, ठंडी हवा एकदम मस्त वाली। फाइनली गाय के ओबरे के पास पहुंच गया। मैं आपको अब अपनी दिखाता हूँ गाय। अंधेरा है थोड़ा। Hello Malti, hello Malti, hello Malti, hello Malti. बस मैं आ गया तुम्हारे लिए, नाश्ते का इंतज़ाम हो गया अब। ओए छोटी, ओए छोटी, हाथ चाट के कुछ ना होना भाई। हरे हरे घास का एक पूला गाय के लिए देना होगा अब। ये आ गया घास, हरा भरा घास खाओ बेटा। इसने तो कर दिया शुरू। तो अब घास पत्ते का सारा काम निपटाने के बाद फाइनली अपने घर पहुंचना होता है। Welcome to my रसोई। मंडा नाश्ता पानी है रेडी है?
हाँ।
अब तो होना चाहिए। घर में हमने आजकल घड़े के अंदर ठंडा पानी रखा हुआ है, तो घड़े के अंदर तो सिर्फ पानी ठंडा ही रहता है। अब इसको पीऊँगा, रेस्ट करूँगा और इस वीडियो को मैं बस यहीं पे एंड कर रहा हूँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को एक बार लाइक मार दो। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो यार, भाई को सपोर्ट कर दो। अगले ब्लॉग में आपसे मुलाकात होगी, तब तक अपना ध्यान रखो। जय हिंद, वंदे मातरम।